इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं DCC vs BYR के बीच होने वाले आज के दूसरे ईसीएस टी टेन मैच के बारे में। एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने और बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, कौन किस, इसके अलावा आपके लिए दो से तीन रिस्की प्लेयर्स कौन से होंगे, कौन सी टीम में जीत सकती है, जीएल में आपको कैसे कॉम्बिनेशन बना करके चलना होगा। उसके अलावा आप डी इलेवन के लिए कौन से फैंटेसी की टीम ग्यारह प्लेयर्स को लेकर के चल सकते हो। दूसरे किसी ऐप के लिए जहां पे आपको तीन बल्लेबाजों को लेकर के चलना होता है, मजबूरी होता है, उस तरीके के दोनों तरीके के कॉम्बिनेशन के बारे में स्मॉल लीग के लिए बात करेंगे दो तीन चार मेंबर्स वाले में। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, ये जब आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा, ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम होगी। मान लो कि वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो तो लाइनअप आने का जो भी हमारी फाइनल टीम होगी ना, वो मैं स्क्रीनशॉट के जरिए अपने टेलीग्राम चैनल को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहां पे देख सकते हो सिक्सटी टू थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर, यानी कि लोग पहले ही से फ्री में ज्वाइन है, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन बॉक्स में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक देखने को मिल जाएगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी भी, आसान भी और एकदम फ्री भी रहने वाला है। आगे वाले मैचेस को मैं यहीं पे कवर करने वाला हूँ, अपनी फाइनल टीम आपको भेज दूंगा आखिरी के पांच मिनट में। सबसे पहले मैं आपको एक चीज कहूंगा, ये जो मैच है ये DCC की टीम को जीतने के चांसेस ज्यादा है। इन्होंने इस सीरीज में दो मैचेस के लिए दो के दोनों मैचेस जीत करके रही है। वहीं BYR की टीम ने इस सीजन में दो मैचेस के लिए एक मैच जीत करके आ रही है, एक मैच अपना हार करके आ रही है। DCC के जो दोनों ओपनर्स है ना, दोनों इतने ज्यादा डेंजरस हैं कि दस ओवर में एक सौ बीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास रन आसानी से बनवा सकते हैं। और वहीं BYR के प्लेयर्स इतने भी ज़्यादा अच्छे नहीं है, लेकिन हाँ, इनके भी पास एक दो तीन अच्छे प्लेयर्स हैं, बाकी बचे हुए प्लेयर्स उतने भी खास नहीं है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको कैरतामा के ओवल के स्टेडियम के ऊपर होगा। यहाँ पे जो आखिरी के पांच मैचेस देखने को मिले हुए हैं वहाँ पे एक सौ इक्कीस रन के करीब का एवरेज स्कोर है, यानी कि हाई स्कोरिंग गेम आपको देखने को मिल रहा है। DCC की टीम अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है तो मुझे लगता है कि एक सौ बीस के करीब का ही स्कोर देखने को मिलेगा। वहीं अगर BYR की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो मुझे लगता है कि नब्बे के करीब का स्कोर आपको देखने को मिलेगा। वहीं अगर मैं बात करूं एक एक प्लेयर के एनालिसिस पे, सबसे पहले कहूंगा कि विकेट कीपिंग सेक्शन में दोनों के दोनों बेकार प्लेयर हैं, दोनों बिल्कुल बेकार है। मजबूरी में क्यों अल्फत को लेकर के चल रहा हूं, ऐसा विकेट कीपर इसको कैचेस मिल सकते हैं क्योंकि सामने वाली टीम कमजोर है। सबसे पहले यहाँ से विर्क अली, जो कि तीन दिन के मैचेस इससे पहले खेल रखा है इस सीरीज से पहले, क्योंकि यहाँ पे बहुत कम ही ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्होंने इससे पहले कोई भी तीन दिन की सीरीज खेल रखी है। उनमें से एक विर्क अली प्लेयर है, पहले मैच में बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आकर के एक लंबी पारी खेल करके दिया हुआ है बल्लेबाजी से।
दूसरे मैच में बल्लेबाजी में जहां पे तीसरे नंबर पे भेज दिया गया, क्योंकि टीएसटी की टीम काफ़ी कमज़ोर टीम थी, आईपीसी की टीम थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, तो वहां पे ये परफॉर्मेंस करके दे नहीं पाया। लेकिन प्लेयर प्लेयर अच्छा है तीन दिन के मैचेस के लिए, बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आएगा, एक अच्छा प्लेयर आएगा, लेकिन वहीं अगर बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा तो कोई इतना भी अच्छा प्लेयर नहीं है। लेकिन कई बार ये एज अ विकेट कीपर भी खेलेगा, ये चीज़ के ऊपर भी आपको फोकस करके चलना है। ए शकूर जो कि ये भी एक ऐसा प्लेयर जिसने इससे पहले तीन दिन के मैचेस खेल रखे हैं, बल्लेबाजी में ये भी आपको तीसरे नंबर पर आएगा। और पहले मैच में भले इसने एक ओवर बॉलिंग ना किया हो, लेकिन दूसरे मैच में इसने एक ओवर बॉलिंग भी कर रखा है, इसको भी लेकर के आप चल लेना। यहाँ से सबसे नंबर वन चॉइस रहेगा अजमत अली, जो कि एज अ विकेट कीपर नहीं खेल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी आप इसको कैच करने की संख्या देखो, कैचेस रन आउट स्टंपिंग इसको, सॉरी स्टंपिंग नहीं, रन आउट और कैचेस इसको बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं। यहाँ पे इसको दो दो रन आउट मिले जहाँ पे 24 पॉइंट्स मिल गए और यहाँ पे एक कैच भी मिला हुआ है। इससे पहले वाले मैच में दो दो कैच मिले हुए हैं, यानी कि अजमत अली जो कि इस समय अपनी टीम के लिए कप्तानी कर रहा है, DCC की टीम से बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आ रहा है, हर बॉल पे सिर्फ छक्के और चौके मारने वाला प्लेयर है। दोनों मैचेस में इसने बल्लेबाजी से भी रन बनाया, बॉलिंग तो कर नहीं रहा है और कैचेस भी काफ़ी ज़्यादा पकड़ के दे रहा है। तो अगर कहीं इसने 20 बॉल भी खेल लिया ना, वहाँ पे आपको 70 से ज़्यादा पॉइंट्स दिला करके चला जाएगा। ये चीज़ के ऊपर आपको ध्यान दे करके चलना है। मोहम्मद उमर की बात करूँ, ये भी बल्लेबाजी में ऐसा ओपनर आ रहा है। मैंने आपसे कहा था DCC के जो ओपनर्स हैं ना वो काफ़ी शानदार है। ये दोनों ऐसा ओपनर खेल रहे हैं DCC की टीम को, दोनों ओपनिंग करते हुए एक लंबी पारी खेल करके दे रहे हैं। दोनों का मिला करके अगर 30 बॉल भी खेल ले रहे हैं ना, वहां पे 90, वहां पे 30 बॉल भी अगर खेल ले रहे हैं तो 90 के करीब का स्कोर बना करके दे दे रहे हैं। तो ये दोनों प्लेयर काफी शानदार है, दोनों प्लेयर छक्के चौके मारने वाले प्लेयर हैं और दोनों सामने वाली टीम को आसानी से हरा देंगे। ये चीज को आपको फोकस करके चलना है। यही दोनों प्लेयर ऐसा कैवीसी आपके लिए सबसे अच्छे प्लेयर रहने वाले हैं। उसके बाद यहाँ से अजलम मोहम्मद, अब आपको एक चीज को ध्यान में दे करके टीम बनाने की कोशिश करना है। क्वासिम मोहम्मद जो कि आपको आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग कर रहा है, 10वां ओवर और आठवां ओवर, यानी कि आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करके दे रहा है, दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा। अब बल्लेबाजी में फोर्थ नंबर पे आएगा, बल्लेबाजी से कोई ज्यादा रन बना करके दे नहीं पा रहा है, लेकिन मेनली जो है ना बॉलिंग से आपको पहले मैच में अच्छा करके दिया हुआ है। अगर मान लो BYR की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, पहले बॉलिंग कर रही है तो कासिम मोहम्मद आपके लिए जरूरी प्लेयर बन जाएगा, क्योंकि वहां पे आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग आएगी ही आएगी। लेकिन वहीं अगर मान लो कि सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रही होगी BYR की टीम, मान लो सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रही होगी, तो मान लो कि BYR की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 90 रन बना पाई, तो हो ये भी सकता है कि DCC की टीम ये 90 रन का स्कोर ना छह ओवर में ही पूरा कर ले। वहां पे होगा क्या कि क्वासिम मोहम्मद को एक ओवर भी बॉलिंग मिलेगा ही नहीं, क्योंकि आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करने आ रहा है। सेम वही चीज हुआ दूसरे मैच में, पहले मैच में पहले बॉलिंग हुआ, वहां पे दो ओवर बॉलिंग पूरा करके इसको चार चार विकेट मिले हुए हैं। लेकिन दूसरे मैच में हुआ क्या, कि BYR की टीम की बॉलिंग सेकेंड इनिंग में थी और वहाँ पे मैच पहले ही पाँच ओवर में ख़त्म हो गया। अब पाँच ओवर में ख़त्म हो गया तो इसको एक ओवर भी बॉलिंग करने का मौका मिला ही नहीं। तो अगर पहले बॉलिंग कर रही है BYR की टीम तो कासिम मोहम्मद आपके लिए ज़रूरी प्लेयर रहेगा क्योंकि आखिरी ओवर्स में बॉलिंग करेगा। लेकिन वहीं अगर सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है BYR की टीम तो इसको लेकर के चलने का कोई ज़्यादा फायदा नहीं है, क्योंकि अगर आपको लग रहा है कि DCC की टीम में जीतेगी तो नौ ओवर में मैच पूरा खत्म होना कन्फर्म है और नौ ओवर तक कासिम मोहम्मद सिर्फ एक ओवर बॉलिंग करेगा। वहाँ पर कितना अच्छा कर पाएगा ये कोई ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि छः ओवर सात ओवर में मैच खत्म हो जाए, वहाँ पर कासिम मोहम्मद एक ओवर भी बॉलिंग नहीं करेगा। अजलम मोहम्मद को लेकर के सेम वही चीज मैं अजलम मोहम्मद के लिए भी कहूंगा, जो कि बल्लेबाजी में तीसरे पे आएगा, प्लस बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करके देगा। पहले मैच में इसने भी दो ओवर बॉलिंग पूरा किया, जहां पे इसको एक विकेट भी मिला और बल्लेबाजी में भी थोड़े से रन बना करके दिया हुआ है। दूसरे मैच में बल्लेबाजी में थोड़े से रन बना करके दिया, लेकिन बॉलिंग करने का मौका मिला ही नहीं, क्योंकि ये भी थोड़ा सा देर से बॉलिंग कर रहा है, जैसे कि पांचवा ओवर और सेवन्थ ओवर बॉलिंग कर रहा है। तो ये चीज़ को आपको फोकस करके चलना है कि अगर BYR की टीम सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रही है तो ये दोनों में से कोई एक ऐसा जरूर होगा जो कि फ्लॉप होगा, कोई एक ऐसा जरूर होगा जो कि फ्लॉप होगा, और दोनों के फ्लॉप होने के भी चांसेस रहेंगे अगर BYR की टीम में मैच वन साइडेड हारेगी तो फिर। ये दोनों प्लेयर इनकी टीम के सबसे जरूरी प्लेयर है। ये दोनों प्लेयर आपको बल्लेबाजी और बॉलिंग दोनों चीज करके देने वाले हैं, एक जरूरी प्लेयर रहेंगे। उसके बाद यहाँ से उमर खान को लेकर के चलूंगा, जो कि बल्लेबाजी में भी सेवन नंबर पे आएगा, बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देगा। बल्लेबाजी में सेवन नंबर करीब आएगा, लेकिन बॉलिंग से आपको दो ओवर पूरा करके देगा। आखिरी के ओवर्स में बॉलिंग करके कई बार ये भी दे करके जा रहा है और पहले दोनों ही मैचेस में काफ़ी अच्छी बॉलिंग करके आए हो। मेनली जो है बॉलर है, बल्लेबाजी में काफ़ी नीचे आएगा, स्पिनर बॉलर है। इसके अलावा आपके लिए एक और अच्छा प्लेयर है अहमद मुमताज़, जो कि बल्लेबाजी में भी एज अ ओपनर आ रहा है और बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके दे रहा है। अगर BYR की टीम की पहले बॉलिंग है ना, पहले बॉलिंग है, और अगर आप डी इलेवन ऐप का खेल रहे हो जहाँ पे आप छः सात ऑलराउंडर्स को लेकर के चल पा रहे हो, तो वहाँ पे आप ए मुमताज़ को भी लेकर के चल सकते हो। लेकिन अगर वही सेकेंड इनिंग में बॉलिंग कर रहा है तो ये मुमताज़ को भी लेने का कोई फायदा नहीं है। हो सकता है कि DCC की टीम बिना एक भी विकेट गवाए मैच जीत जाए, या फिर हो सकता है कि एक ही विकेट गवाए तो एक विकेट से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, तो इनके बॉलर्स को लेकर के नहीं चलना है। उसके बाद यहाँ से लेकर देखो बल्लेबाजी में भी ऐसा ओपनर आ रहा है, आपको अच्छा करके दे सकता है। यहाँ से पी अचो को लेकर के चलूंगा, एस वासी को लेकर के चलूंगा, एस नियाजी को लेकर के चलूंगा। तीनों दो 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 ओवर बॉलिंग पूरा करेंगे और तीनों जरूरी प्लेयर्स रहेंगे। और बॉलिंग ऑप्शन में आपको कोई ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, तीनों आपके लिए अच्छे प्लेयर रहेंगे, क्योंकि इनमें से दो बॉलर्स है जो कि DCC के बॉलर्स है और DCC की टीम ही ये मैच जीतने वाली है, तो इनके बॉलर्स को मिस करना आपके लिए थोड़ा सा रिस्की रहेगा। एफ अजीम भी दो ओवर बॉलिंग पूरा करेगा, लेकिन इस समय फॉर्म में है नहीं और कहीं ना कहीं BYR की टीम मैच हार सकती है, इसको लेकर के मत चलना। एक प्लेयर है जो कि आपको अच्छा खासा विन करा करके दे सकते हैं, जिसका नाम है एम नसेरी, जो कि बल्लेबाजी में भी सिक्स नंबर पे आ जाएगा, बॉलिंग से भी आपको दो ओवर पूरा करके देगा और DCC का बॉलर भी है और आखिरी ओवर्स में बॉलिंग करके दे रहा है, जैसे कि दसवां ओवर और आठवां ओवर बॉलिंग करके दे रहा है, यानी कि आखिरी के ओवर्स में वहाँ पे कमाल की बॉलिंग करके दे सकते हैं। कभी भी इसको दो तीन चार विकेट के बीच में मिल सकते हैं। और जीएल के लिए आपके लिए अगर आप ग्रैंड लीग में पैसे लगा रहे हो, जीएल में अपने पैसे लगा रहे हो, आपके लिए रिस्की प्लेयर रहेगा, लेकिन बहुत बड़ा पैसा विन कराने में मदद करके दे सकता है। नसेरी के ऊपर ध्यान दे करके चलना, इस नहीं तो अगले मैच में आपको पैसा विन कराने में मदद जरूर करके देगा, कभी ना कभी फॉर्म में आएगा, वहां पे आपको अच्छा खासा मदद करके देगा, क्योंकि आखिरी के उसमें बॉलिंग करेगा, वहां पे विकेट मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। अब मान लो कि आप किसी ऐसे ऐप को खेल रहे हो जहाँ पे तीन बल्लेबाजों को लेकर के चलना है, तो आपको एक काम करके चलना, अगर अगर BYR की टीम पहले बॉलिंग कर रही है, पहले बॉलिंग कर रही है BYR की टीम, तो उमर खान को ना लेकर के ऐसा अरसलान को लेकर के चलना है, जो कि आखिरी मैच ऐसा ओपनर आया है और बॉलिंग से भी एक ओवर किया हुआ है। उससे पहले वाले मैच में बल्लेबाजी में पांचवें नंबर पर आया था, बॉलिंग करके नहीं दिया था, लेकिन लेकर के चल सकते हो। और वहीं अगर पहले बल्लेबाजी कर रही है BYR की टीम, पहले बल्लेबाजी कर रही है, आपको एक काम करके चलना है कि क्वासिम मोहम्मद को ना लेकर के उस्मान खान, उमर खान को लेकर के चलना है। ये एक चीज़ मैं अपने लाइनअप के हिसाब से रखूंगा कि टॉस कौन सी टीम मैच जीती हुई है। क्या वीसी मैं लेकर के चलूंगा यहाँ से एम उमर और असमत अली को। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, मान लो वीडियो की टीम में कोई चेंज होगा लाइनअप के बाद तो वो मैं अपने टेलीग्राम चलूंगा, आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे ऊपर पिन किया हुआ मिल जाएगा, जहां से आप अभी कभी फ्री में ज्वाइन हो सकते हो और वीडियो की फाइनल टीम का फायदा उठा सकते हो। तो ज्वाइन जरूर हो जाना, क्योंकि यहीं पर मैं अपनी फाइनल टीम आपको भेजने वाला हूँ लाइनअप आने का आखिरी के पाँच मिनट में। उसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लेना। मैं अपने पूरे पैसे इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टेसी और कुबेरा पे लगा रहा हूँ, आप भी ज़्यादा से ज़्यादा वहीं पे खेलने की कोशिश करना। तीनों ऐप का लिंक आपको हमारे Telegram Channel को मिल जाएगा, वहां से अभी कभी डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। तो इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टेसी और कुबेरा तीनों ऐप का लिंक आपको हमारे Telegram Channel को मिल जाएगा। अगर आप फैंटेसी में लॉस हो, मेरे कहने बस एक बार इलेवन चैलेंजर्स स्पोर्टेसी और कुबेरा में से किसी एक ऐप को खेलो। यहाँ पे अगर आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम भी आएगा ना, मैं आपका एक घंटे के अंदर सॉल्यूशन करके दे दूंगा। हजारों यूजर्स का मैंने प्रॉब्लम सॉल्यूशन करा करके दिया हुआ है। आप भी हमारे इंस्टाग्राम पे या फिर टेलीग्राम बॉट के ऊपर मैसेज करके इसका सॉल्यूशन का जान सकते हो, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम क्यों ना हो।